जो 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 आज हम चाट करने वाले बहुत ही जादा सा इंटरस्टिंग सा चाप्टर जिसका नाम है आप लोगों को पताओगा कि सीए फांडेशन लेवल पे जो हमारा सब्जेट अकाउंट बहुत ज्यादा इंटरस्टिंग है क्यों बहुत ज्यादा इंटरस्टिंग है क्योंकि यह जो सब्जेट हम पढ़ते हैं यहां पर इसमें आपके बेसिक्स की तो जरूरत है पर उन ब सब्जेक के अंदर जहां पर हम कुछ चैप्टर देखेंगे जिस एक ही चैप्टर में पढ़ते वक्त हम किसी एकदम ऊचे तक कॉंसेप्ट को लेकर जाएंगे और फिर उतनी हाइड पर पहुंचने का जब हम वापस एकदम नीचे डिप्थ में जाएंगे उस इंपोर्टन्स दिया गया है ऐसे चैप्टर आपके सिलबस में इंटीगरेट किये गया है जो आपके बेसिक्स को तो स्ट्रॉंग करते ही हैं और आपको एडवांस लेवल पे भी लेके जाता है इसलिए मैं हमेशा कहता हूं कि हमारे सिलबस में उन बच्चों की हमें जरू जाएगा आप लोगों को सिर्फ समशी सम सॉल्व करना है सिर्फ नाम के लिए सॉल्विंग ही सॉल्विंग करना है ऐसा ज़रूरी नहीं है डन बढ़ू में आगे अब आप आज हम स्टार्ट करने वाले चाप्टर नंबर फोर जिसका नाम है इन्वेंटरीज यह चाप्ट रिड टू यह पूरा डील करेगा अकाउंडिंग स्टार्ट टू जिसका नाम भी यह है वैल्यूएशन आफ इंवेंटरीज वापस जैसे मैं आपको हमेशा कहता रहा हूं कि हमारे अकाउंडिंग में स्टांडर्स का बहुत बड़ा रोल रहता है जाने अन जाने हम जो भी स्टार्ट कर रहें जो भी रेकॉड कर रहें वो किसी ना किसी अकाउंडिंग स्टांडर्स के हिसाब से उसके प्रोविजन को फॉलो करके ही हम लोग यहां पर आज केडिट पर रेकॉडिंग और लीखने का काम करता है सिर्फ बात यह होती कि हमें पता नहीं होता है कि इस हम ऐसा कर रहे हैं बढ़ है तो कहीं न कहीं accounting standards related यह chapter के बारे में मैं अगर आपको clear cut बता दू तो यह chapter की मुझे दो जगाओं पर जरूवत है यह chapter जो आज आप पढ़ने वाले हो यह मुझे chapter 7 unit 2 के वक्त वहापस काम आएगा यह यह chapter 7 unit 2 के साथ वहापस इसे रिलेड करेंगे यह आप वहापस आने वाला है जापर हम chapter 7 unit 2 is preparation of financial statement मतलब हमारी सिंबल वाशन में बोलू तो final accounts और unit 2 is about manufacturing entities that is अपने 11th standard में और 12th में जो पढ़ा non manufacturing entities मालब trading entities के बार में पढ़ा है यहां पर manufacturing entities के final accounts पढ़ेंगे यह chapter उधर से relate होगा secondly यह chapter आपको काम आने वाला है CA intermediate level पे अगर आप जाओगे तो intermediate level का subject है costing शायद नाम तो सुनाई होगा यह उस chapter के लिए आपको काफी जादा काम आएगा done तो यह chapter के basics आपको बहुत important है यह इधर तो काम आने ही वाले हैं प्लस आपके intermediate level के costing subject का भी base यह chapter बनाने वाला है तो please try to understand अगर मैं rate करूं कि आपके syllabus में जो important chapters कौन से हैं जो long run के इसाप से काम के हैं तो number one rating इस chapter को आपर चल अब हम quickly बढ़ेंगे आगे और आगे बढ़कर समझने की कोशिश करेंगे कि इस chapter में पढ़ना क्या है यह chapter के के बारे में पढ़ने से पहले यह chapter को शुरू करने से पहले हम कुछ चीजें पहले समझना ज्यादा जुरूर है हम पहले वह समझने की कोशिश करेंगे चाप्टर में प्रोसीड करने से पहले बढ़ा यह chapter में नाम दिया गया है पहले word use किया गया है inventory बढ़ा inventory जिसको आप नॉर्मल भाषा में इसको आप नॉर्मल भाषा में समझते थे stock जिसे आज तक आपने closing stock देखा है opening stock देखा है unfortunately मैं आपको कहूं आज तक कि आपने जो भी accounting पढ़ा है उसमें stocks को इतना importance नहीं दिया गया मतलब आप लोग ने जर्नल पढ़ा लेजर पढ़ा final accounts पढ़े बट आपने आज तक बहुत सारा अलग-अलग syllabus में chapters पढ़े रहेंगे depending आप 11-12 जो भी और और सकर्चुग आज के डिट वे आपने बहुत सारे concepts पढ़े रहेंगे frankly बोलो पर unfortunately आपका आज तक का syllabus opening closing stocks को ignore करता था या राधर में कहूंगा कि उनको जितना deserving discussion चाहिए था उतना discussion आपके आज तक के syllabus में दिया गया नहीं है stocks के regarding आप लोगों को बहुत कुछ बताना चाहिए था बताना जाना बताया जाना चाहिए था बट नहीं cover किया गया तो यह chapter आपके stocks को बहुत detail में cover करता है inventory मतलब क्या inventory मतलब availability of the stock but stock word में बुलूँगा एक narrower word है mean word is inventory है inventory को मैं simple भाशन में बोलू तो आपका stock है अभी के ल inventory है मतलब एक तरीके से stock है done पका अब आपने closing stock की accounting entry पढ़ी रहेगी सब को बताओ को closing stock कैसे record किया जाता है बताओ दू जल्दी closing stock कैसे record किया जाता है inventory को आप कैसे record करते हो तो आप दो effect लेते थे आज तक एक effect कहां जाके लिखते थे बिटा trading account के कहां लिखो के बोल और दूसरा कहां लिखते थे balance sheet के asset side में ऐसे आपने दो effect stock के inventory के पढ़े रहेंगे inventory मतलब ही stock होता है पड़ मैं आपको 5 मिट बात बताऊंगो what is the difference between inventory and stock पड़ फिलाल के लिए inventory मतलब stock होता है closing stock की अपने entries देखी होगी अब trading account के credit में जाके लिखते थे balance sheet के assets में लिखते या original नाम होना चाहिए valuation of inventory का भी नाम है बड़ा यह chapter moreover deal करता है accounting से ज्यादा valuation के ओपर वापस आतों में क्या बोड़ा हो समझाता हूं बड़ा यह chapter moreover deal करता है accounting से ज्यादा valuation के ओपर हमारे life में accounting के साथ ज्यादा-ज्यादा important valuation भी होता है बड़ा valuation जैसे क्या देखो यह चीज में पहले भी बता चुका हूं आप अगर accounts का 11 cents का basic अगर आपको याद रहेगा तो आपर clear cut बुला है first there should be measurement and then it should be recording recording से पहले एक step आता है measurement का measurement मतलब क्या आप measure करते हो transaction को measure कैसे किया जाता है तो money measurement principle नाम का principle है जो कहता है anything you recording the books of accounts must be measured in terms of money so ultimately जब मैं measurement की बात करो तो आप measure कैसे करोगे money में तो वापस मेरा मुद्धा यह है record करने से पहले पहला step जो आता है recording is the latter step the former step is measurement depreciation chapter में भी यही होता है आप पहले depreciation calculate करते हो and फिर उसे record करते हो अगर आपका syllabus पता होगा जिनका depreciation chapter हो चुका है उन्होंने चीज़ देखी होगी जिनका नहीं होगा वो आगे पढ़ लेंगे कोई बड़ी बात नहीं है depreciation chapter जिनका हो चुका उन्होंने यह चीज़ देखी होगी depreciation के अंदर कि पहले आप लोग measurement करते हो depreciation को measurement करते हो मतलब क्या करते हो depreciation की amount डूलते हो और फिर उसे record करते हो आपका वह वाला जो chapter था depreciation chapter वो दोनों पर focus करता था अब देखो कि उस chapter में measurement के बारे में भी बहुत कुछ बोला है straight line method, return down value method और जो बहुत सारी methods है they deal with measurement, to measurement के भी बारे में बहुत कुछ बोला है और along with that recording के बारे में भी बहुत कुछ बोला है, debit credit क्या करना, कैसे record होगा, कैसे depreciation calculate होगा, तो provision, without provision, जो methods होती है सब यह सारी आपको methods किसे deal कराती है recording, so what I am trying to say, when you studied depreciation chapter, you had emphasized on both the aspects, that you have understood your measurement aspect and depth, as well as recording aspect was also taught you in very detail, so there in depreciation chapter, both the aspects were given the somewhat equal importance, but when we are coming to the inventory chapter, the more emphasis is on valuation rather than recording, recording यहाँ पर इतना detail में नहीं पढ़ाया जागा, because recording बहुत आसान होता है, closing stock के entry बहुत आसान होती है, यहाँ पे closing stock का valuation पढ़ाया जाएगा, मतलब क्या, आपने जो आज तक final account solve किया होगा, आपको पता होगा, हर बार final accounts की जो पहली adjustment होती थी, वो closing stock की होती थी, आपको और बार बोल दिया जाता था, closing stock was valued at to be is 40,000, और आप जाके इस तरीके से ये entry ले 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 थे इसके अगर आप दिख रहे है, ये चीजों का आप double effect लेके खदम कर देते थे, तो आप ने हमेशा final accounts जबी भी solve किया हुआ है आज तक, आपको ready made परोस कर दिया जाता था closing stock की amount, आयो क्यों with me, आपको directly ready made question में closing stock की amount mention कर दी जाती थी, कि इतने रुपीज का closing stock है, that's it, काम हो गया, खदम हो गया आपका aspect, right, so closing stock की amount हो दी थी, closing stock की value हो दी थी, वो आपको directly given हो दी थी question क्या आप सिरिफ क करते थे recording करते थे मर अगर मैं detail में discuss करूँं तो आपने जिसे मैंने कहा कि पहला step हमेशा क्या होनाचे यह आपका measurement होना चाहिए, measurement मतलबी क्या valuation होना चाहिए, और next step क्या होना चाहिए, recording मतलबी क्या accounting होना चाहिए, that is debit and credit job करते हो, that is recording, तो होता क्या था, आपने हमेशा सि वह recording बढ़ा है measurement आपने कभी किया ही नहीं है क्यों नहीं किया measurement क्योंकि आपको question में amount measurement मतलब value ready made दे जाती थी closing stock isn't it so आपने इतने सारे sum solve किये कभी आपको amount ढूंदने की जरूत नहीं बड़ी आपको amount given हो दी question में आ रहे धन में इससे देखो final accounts में भी आपने देखे रहेंगे depreciation का तो depreciation आपको percentage में दिया जाता था तो आपको पहले depreciation के amount ढूंदनी पड़ती थी फिर record करना पड़ता है आप accounts में कहीं पर भी जाओ आपको ये दो steps हर जगा पे दिखेंगे पहले आपको measure करना पड़ता है फिर record करना पड़ता है ये चीज़ बहुत common है जिसे मैं आपको basic leworki basics example आपका रdd, reserve for doubt folded, RDD व्हें पहले क्या करना पड़ता है फुल जल्दी, RDD पहले क्या करना पड़ता है, measure करना पड़ता है in percentage लगा के amount ुद पड़ती है फिर record करना पड़ता है ड्यक्रींचेशन मेजर करना पड़ता है, रेकॉर्ड करना पड़ता है還是 recycle defence distribution आपको valued at Rs. 30,000 तो 30,000 आया कहा से अब यह 30,000 आया कैसे यह chapter जो अब हम पढ़ने जा रहे हैं this chapter is going to deal with this aspect that is valuation of inventory तो यह chapter recording पर इतना ज्यादा ध्यान नी देगा इस chapter में 95% जो भी पढ़ने वाले हैं वो सिर्फ valuation पढ़ने वाले कि आखिर कोई भी इंसान अपनी inventory अपनी stock का valuation कैसे करेगा how exactly you are going to find out the value amount of your closing stock यह इस chapter में हम डीटेल में पढ़ेंगे sounds interesting I hope connect हो रहा है मैं क्या बोलना चाह रहा हूं तो अब debit credit के बारे में यह chapter deal नहीं करेगा यह chapter की अच्छी बात ही मैं आपको fact बता दू practically कभी भी closing stock का procedure क्या होता है valuation करने का तो प्रोसीजर में एक चीज हमेशा की जाती है closing stock का value ढूणने के लिए हम physical counting करते हैं यह मेरे एक थमरूल या रखना normally अब जब भी closing stock ढूणने जाते है तो usually physical counting किया जाता है go down में जाके देखा जाता है आपके अपास कितना stock है और फिर उसके amount ढूणने जाती है यह सब हम इस detail में इस chapter में पढ़ने वाले background सबको clear है बढ़ू में आगे पक्का अब valuation of inventory पढ़ने से पहले आपको कुछ और चीज़ पढ़ने पढ़ेगी inventory की amount कैसे डूणनेंगे यह पढ़ने से पहले आपको सबसे पहले inventory को समझना पढ़ेगा बलब stock को समझना पढ़ेगा कि आपके पास 31 March को क्या क्या पढ़ा ह stock क्या पढ़ा हुआ है तो अब मैं बात करूँगा closing stock आपको इस चीज में बता दूँं पहले क्लीर कर देता हूं valuation किसका किया जाता ओपनिंग reaction स्टॉक का तुब गता किसका करुँगा वैलाइशन ओपनिंग चुक यह कीज वैलेशन किसका होगा क्लोफिंगbly का वैलिवसिं कि या नहीं जाता क्य UM षटॉर्टमेंटिटर सब्सक्राइबी ते बार एंटरियोचन करना वो में वेल्योशन आप लाइशन की बात करूंगा एक यह वर्यूशन को समझते हैं इंवेंटरी के बारे में दियुप करेंगा इस आप लोग पक्का वाला बढूं आगे अब मैं आँगा inventory ये term के ओपर शब्द के ओपर है पिढ़ा inventory जो होता है वो अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग होता है अलग-अलग लोग मतलब क्या तेरे को पते हैं दो तरीके के business organization होता है एक होते हैं trading और एक होते हैं manufacturing दन अब पहली बात तो तेरे को भी पता है कि business दो तरीके से deal किये जाते हैं एक होते हैं तेरे business related to goods और एक होते हैं business related to service हम जो यहां पर पढ़ने वाले हम service sector के regarding बात नहीं करेंगे repeat मैं वापस बोड़ना हम service sector के regarding बात नहीं करेंगे क्योंकि service sector normally goods में उतना deal नहीं करता तो service sector के लिए इतना कुछ खास inventory बड़ा issue नहीं है फिलाल मैं जो discuss करूँगा service sector के लिए भी इंडिरेटली cover होगा बड़ हमारा discussion service sector यह मेरा basic discussion है जो मैं हर batch में करता हूँ I hope यहां बे कोई नया रहेगा उसके लिए मैं वापस एक बार discuss कर लेता हूँ बेटा दुनिया में अगर आप business करने जाते हो तो business दो area में किया जाता है एक तो business या तो goods में होता है या तो business services में होता है इधर I'll be dealing in service और I'll be dealing in goods service मतलब क्या आ गया examples banks हो गई बैंक क्या देती है आप लोगों को service देती है तो बैंक ultimately क्या कर रही है business कर रही है I hope you understand मैं word क्या बोल रहा हूँ business word की बात करो business business goods में भी हो सकता है services में भी हो सकता है तो banks हो गई insurance companies हो गई हम coaching institute हो गए we are dealing in service हम आपको goods नहीं बेच रहे हैं हम आपको क्या बेच रहे सर्विस बेच रहे इसंट इट पर जो goods बेचने वाले organization होती है वह आपको goods बेचेंगी तो दो possibilities है या तो goods बेचने वाला बंदा trader है मतलब कहीं और से खरीद कर लाया और तिरको आज सर्फ बेच रहा है या goods बेचने वाला person manufacturer रहेगा जो आपको आज जो बेच रहा है वह product उसने खुद बनाया है अब आपको बेच रहे वह तो इनसान या तो business करेगा तो या तो goods related business करेगा तो service related business करेगा तो फिलाल जब मैं पिर कि यह chapter का discussion कर रहा हूं तो मैं service वालों की बात नहीं कर रहा है क्योंकि service वालों के पास stop को सकता है क्या कभी दा बहुत सारा stationery पढ़ा रहेगा pen पढ़ी रहेंगी rubber पढ़ी रहेंगी तो उनको भी तो स्टॉक करेता है service sector में मेरी बात कर लो तो मेरे पास क्या पढ़े रहेंगे notes का stock पढ़ा रहेगा आपके लिए जो मेरे notes प्रिंट करके रखे हुए है वो बल्क में मेरे प्रिंट करके रखे हैं तो मेरे पास notes पढ़े हुए stock में तो stock वाला concept service industry को भी applicable होता है I am not denying the fact में मना नहीं कर रहा हूँ जैसे इसमें service sector में मैं आपको bank बोला insurance company बोला हम coaching industry बोल दी आप लोगों को फिर airline industry आ गई तो airline industry also falls under the category of inventory तो airline वालों के पास भी inventory पढ़ा रहता है isn't it so उनके आज भी stationary और बाकी काफी चीजों का inventory हो सकता है तो stock यह word इनके लिए भी logically applicable है पर हमारे syllabus में discuss करते वक्त इनका discussion नहीं करेंगे यह clear है तो मैं discussion किसका करूँगा उन business organization का करूँगा जो किस में deal करती है अब जो ट्रेडिंग organization के पास जो स्टॉक बचेगा मतब 31st March को year end में उसके पास stock जो बचेगा तो किस चीज का stock बचेगा तो आप उसको मेंशा क्या बोलतो हो उसके पास जो बचता है वो क्या रहता है finished goods एक trader है एक trader है मतलब for example मैं हूँ dealer in mobile phones मेरा mobile phone का दुकान है तो मैंने मेरे पास mobile phone रखे हुए तो 31st उमारे को जब आपके बोलोगे क्यों कि सर बताओ आपके पास stock में क्या है तो मैं बताऊंगा मेरे पास stock में क्या पड़े है mobiles पड़े है अलग अलग companies के जितने भी company के product में बेच रहा हूँ headphones रहेंगे chargers रहेंगे memory cards रहेंगे यह सारी चीज़ है मेरी क्या बन गई मेरे दुकान में पड़े हुए सामान है यहरेंड में जो बचा हुआ goods है that is nothing but your store I hope is that very clear I hope सबको एक चीज़ क्लियर हो रही मैं यहां पर बात goods की कर रहा हूँ मैं यहां पर एक point add करना चाहूंगा depreciation chapter में हम बात करते थे fixed asset की हम वहां पर बात करते थे आगे use करने के लिए यहां पर मैं बात किसकी कर रहा हूं goods की मैंने क्यूं खरीदा है बेचने के लिए पहली बात कोई भी इंसान stock नहीं चाहता चाहता हो जितना खरीदर है immediately बेचने पर आपको लगता उसको थोड़े लेवल तक का stocking करना पड़ता है तो वही इंसान I hope stock मतलब क्या बूलते थे एक ही simple भास्चा में अगर मैं stock को define करूं तो आज तक आपने stock मतलब क्या बूला था unsold goods lying in your shop, office, go down whatever it is lying with enterprise is known as stock आज तक 11th standard से अगर मैं आपको stock का definition पूछूं तो हमने stock मतलब यही बढ़ा था हम क्या कहते थे वह अमारा बिटा क्या है stock है यह सुना है सबने पका आज मैं आपको कहना चाहूंगा कि आपने वह जो definition पड़ा था वह आधा दोरा definition पड़ा था आपने जो stock का definition basically stock is nothing but part of goods मैंने अगर 10,00,000 रुपे के goods खरीदे 10,00,000 रुपे के goods मैं से मैंने 8,00,000 बेज पड़ा है दो लाक के goods अभी भी मेरे पास पड़ा हुआ है तो दो लाक रुपे क्या है stock है तो goods is a broader concept goods are total goods you have bought for selling out of that those goods which you have sold out of that there are remaining goods which are unsold those remaining unsold goods are said to be stock right पर आपने यह जो definition पड़ा था यह accurate है यह incorrect है यह correct है बड़ यह narrower definition है आपने यह जो definition पड़ा था हो सिर्फ और सिर्फ क इसके point of view जो बढ़ा था trading organization के इसाब से क्योंकि trading organization खरीदता क्यों था बेचने के लिए तो जो goods which are unsold with an organization and enterprise were stock यह definition सिर्फ किसको applicable होता है trader को तो trader के पास जो stock रहेगा inventory रहेगा वो किसका रहेगा finished goods का जो उसके पास पड़े हुआ है बट जो manufacturer रहेगा अब मैंने पहले बा headphones, headphones, chargers, memory cards, etc. यह सारी चीज़े क्या है? Unsold goods line with me. मैं mobile phone क्यों खरीद कर लाया था? बेचने के लिए, अब मैं कौन हूँ, trader हूँ, goods खरीदते बेचने के लिए, fixed assets खरीदते थे, use करने के लिए, तो पहले आप differentiation का समझ पा रहे हो, उधर बात चल रही थी fixed assets की, आपे बात दूसरी बात मैंने दूसरा dimension समझाया कि business करने के दो तरीके रहते हैं, एक आप goods related business कर सकते एक service related, हम service related यहां पर बात नहीं कर रहे हैं, हम बात किस related कर रहे है, goods related, तो सबको अपना approach clear है, specific target पे हर कोई आ गया मेरे वास, अब मैं एक environment, कौनसे environment में यह chapter discuss कर रहा हूं, कि जो बजगा हो तेरा क्या है, inventory, पर तू दो तरीके का हो सकता है, तू या तो trader हो सकता है, या तो manufacturer हो सकता है, तो तू trader है, तो तेरे पास 31 मार्च को go down में क्या पढ़ा रहेगा, goods पढ़े रहेंगे, जो तूने खरी देते, they were already finished, बट जो manufacturer, जैसे मोबाइल फॉन का example है, मो गोते शीज का स्टॉक पढ़ा हुआ है, तो उसके पास 31st मार्च को स्टॉक तीन चीज़ों और रहेगा, पहला स्टॉक उसके पास जो रहेगा, Very Raw Material, Isn't it not, तो 31st मार्च को manufacturer के पास, जो inventory रहेगा, inventory जो रहेगा, Stock रहेगा, ses शीज का रहेगा, Raw Material, मानता है ऻो, दूसरा उ मुझे को नाम देते हैं क्या वर्ग इन प्रोग्रेस को और एक नाम दिया जाता है डाट इस कि सेमी कि फिनिश्ट कि गुड्स अब मैं जब तेरे पास 31 मार्च को आया चेक करने के लिए कि बता तेरे पास क्या-क्या पड़ा हुआ 31 मार्च को तो मैं तब जब दर सारे गुडाउन खोल कर देखे दुकान खोल कर देखी तो मुझे पता चला तेरे पास रोव मटरियल पढ़ा है तो मुबाइल फॉन मैनिफेक्चर करने वाला और्गनाइजिशन है तो तेरे पास स्क्रीन रहेगा पीछे के आई सीज रहेंग और क्या बनाएगा बाद में फिनिश गूड ये तेरा मिन काम है तेरा मिन बिजनस है ये तेरी मिन अक्टिविटी तो जो तो रॉव मटरियल खरीद कर लाया ओबियसली रॉव मटरियल खरीदने के लिए समध्ट तू फर एकजांपल स्क्रीन खरीदता या मोबाइल के कव और 31 मार्च को सारा का सारा रॉव मटरियल अभी तक प्रोडक्शन के लिए यूज हुआ नहीं है तो जो रॉव मटरियल 31 मार्च को तुने खरीद लिया था बट अभी तक यूज को गया नहीं मलो तेरे पास एज़ इस पड़ा है इडिस ओने स्टॉक ओफ रॉव मटरियल तुरे पास 31 मार्च को रॉव मटरियल का क्या है एक लोजेंग स्टॉक तो तो तुरे ख्लोजिंग स्टॉक तीन आइटम के हो सकते इन दे केस ऑफ मैनिफेक्ट्रिंग एंटिटीज दूसरा लोजिंग स्टॉक हो सकता है तरे पास वर्क इन प्रोग्रेस मनला वह मोबाई मैं 31 मार्च नहीं बोट रहा हूँ साल में कोई भी डेट पे अगर मैं तेरे पास चेकिंग करने को आऊं तो तेरे और्गनाइजेशन में वर्क इन प्रोग्रेस कब रहेगा तो खुदी सोच वर्क इन प्रोग्रेस सिर्फ उनी सेनारियो में तेरे पास रहेगा जिन सेनार प्रोडक्शन प्रोसेस के लिए एक दिन लगता है अगर तु रॉम मेटरियल इंट्रोड्यूस करता उसको प्रोसेस करता और फिनिश गुड बनाता है यह पूरे काम को एक से जादा दिन अगर लगने वाले है वन डे से जादा वाला स्पीरट लगने वाला है तो क्या जाएगा तो यह समझ सकता है कि हर दिन शाम को कुछ ना कुछ माल आधा दूरा बना पड़ा रहेगा पर अगर समझ मेरा ओर्गनेजेशन ऐसा है जिसमें रॉम मटरियल डाला प्रोसेस किया फिनिश गुड बनाए यह एक दिन के अंदर खतम हो जाता है तो नॉर्मली ऐसा कभी नहीं होगा कि एक दिन शाम को तेरे पास कुछ work in progress बचे में दफ वो फिनिश भी नहीं इन iki भी नहीं जो इन दोनों के में बिला रो म्तेरियल लगा जा चुका है तो दॉड़ा होका अभी तक वो पढ़ा है अभी तरा है अभी तरीके सरे ना queens भी तरीक finished goods का stock तो manufacturer के पास तीन चीजों का stock हो सकता है ने इस cities raw material का stock का वह rouगा working in progress का होगा और finished good का होगा क्यों क्यिक्य而 donating हो यह ङर्लाइगा वह भी पढ़ा रहेगा working progress आधा दूरा बन के रहा है तो भी पढ़ाइगा धिता इस लाएंग इन य बजनश कौसे गोट्स उनस अनसोल्ड ऑड्स? उसल्डेखता है। यहाँ बने गलत होगया। ट्रेडर के अंगल से सहीं है । त्रेडर के बास ट्रव कोणिती इस जो अनसोल्ड पड़ी हुई है, बड manufacturer के लिए unsold मतलब सिर्फ finished good की बात आगे raw material तो बेचने वाला नहीं, raw material तो तो process करेगा work in progress का भी stock stock होता है तरे लिए तो जब तो closing stock बोलता है तो manufacturer के लिए closing stock में ये सारी चीज़ें आती है trader के लिए closing stock में एक ही चीज़ आती है ये सारे closing stock, closing stock of finished good, closing stock of raw material, closing stock of work in progress इन सब को मिलाकर कहा जाता है inventories inventory मतलब क्या closing stock of finished good नहीं raw material का भी closing stock हर एक चीज़ के stock को together क्या बूला जाता है inventory हैंस inventory is a broader term, broader शक्त is that very clear? अब यहाँ पर मुझे एक objection आया, मेरा ये objection था कि manufacturer के पास जो good जो इसको finish good बोलना सही है बट, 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 ट्रेडर के पास जो good जो इसको finish good बोलना कही ना कहीं गलत हो जाता है योगि फिर मैं confused हो जाता हूँ finish good word के बात की manufacturer की बात करो है shop बाला था उसके पास जो mobile दुकान में 31st March को जो mobile पड़े हुए जो बिके नहीं है उसके जो उसका inventory है उसको ऑबन क्या बोलेंगे किस चीज का inventory है? stock in trade पेहला पन उसको normally बच्पन में क्या बोलती है उसका किस चीज का inventory है? finished good, finished good word यूज़ करना कहीं न कहीं गलत हो जाता है हम बोलते हैं उसके बास जो inventory पड़ा है वो किस चीज का inventory पड़ा है? stock in trade पढ़ा होग है क्रिस्टल क्लियर यह चीज बढ़ू में आगे अपसे अपन जब भी वर्ड बोलूंगा स्टॉक इन ट्रेड वर्ड आये तो समझ जाने का मैं किसकी बात कर रहा हूं ट्रेडर की बात कर रहा हूं और अब समझ वर्ड भी कितना एप्रॉप्रियेट है स्टॉक आफ ड्रेड चांओड मतलब बॉइंग ऐंग तो ट्रेडर क्या करता है बइंग यड़ह सुस्टप्र क्रिक्स ौत्रीक अफिश वसकता है इस जयुनस कवator उब क्लिक्षा ठोओ इनवे आच्छे से समझते हैं इसे देखो यहां पर आपके ट्री में clear cut बोला in case of manufacturing concern और in case of trading concern अब trading concern के अंदर तिरको पता है traded goods या दूसरा word क्या use किया गया stock in trade का closing stock होता है हम क्या बढ़ रहे है types of inventory ते बस क्या क्या तरीके का stock हो सकता है inventory हो सकती है हुई manufacturer के लिए मैंने आपको बता है एक raw material हो सकता है एक work in progress हो सकता है finish good हो सकता है यहां पर और दो एक नाम लिए गया है that is stores and spares और packing material तो अगर तो manufacturer है तो तेरे पास closing stock में year end में तेरे पास क्या-क्या रह सकता है तो raw material रह सकता है ठीक है work in progress हो सकता है finish good और stores and spares बोला होना है stores and spares मतलब क्या यह वो छोटी मुटे चीज़े हैं जो तुझे production के लिए काम आती है जैसे for example जब तू mobile phone बनाता है तो mobile phone बनाते हो जब तू raw material में जो plastic body है तेरे पास या metal body है उस body को पहले तू clean करता है और उसको में भी clean करने के लिए तुम कोई तो dead all जैसा या कोई तो liquid disinfectant liquid use करते रहोगे chemical use करते रहोगे उस chemical बोड़ी को तुम में भी for example दो दिन के लिए dip करके रखते रहोगे ताकि उसके अंदर से smell plastic generally smell करता है बनने के बाद या जो भी उसके अंदर हो सारी चीज़े निक stores बन गया अरे समझें तो तेरे पास ऐसा भी हो सकता है कि तुन्हों chemical भी खरीद के रखा हो तेरे पास 31st March को chemical भी पढ़ा रहे है जैसे आज के organization में हर एक goods के उपर आपको sanitizer spread करना पड़ता है sanitizer जो लेके रखा है वो आपके लिए एक तरीके का closing stock ही चाहिए क्योंकि वो तुम्हारा एक तरीके का spares है तुम्हारे पास पड़ा हुआ है stores है तुम्हारे पास पड़ा हुआ है वो production में use होगा देखो raw material और spares में क्या फर्क होता है raw material becomes the part of finished good मैं बाउंसर फेक रहों पकड़ raw material ultimately becomes the part of finished good stores never become the part of finished good repeat raw material becomes the part of finished good जिसे mobile phone के अंदर वो raw material के आ गया उसकी body आ गया screen आ अंदर के ICs आ गये यह सब क्या बन गया raw material क्यों मैं से raw material क्या रहा हूँ क्योंकि जो finished good mobile बनेगा उसके अंदर यह सारे प्लास्टिक का पैकिंग लगेगा सेलो टेप्स जो लगेंगी यह सारे ही चीज़े हैं यह जब तो दस-दस प्लास्टिक का प्लास्टिक का पैकिंग लगेगा पचास-पचास mobile के बड़े-बड़े boxes बनाएगा तो बड़े box एक box के अंदर mobile phone रखेगा बट फिर पचास-पचास mobile phone का भी बड़ा box बनाएगा वह बड़ा box भी तेरे लिए एक तरीके का क्या बन गया तो यह भी तेरे एक तरीके से यह भी तो बल्क में खरीद के रखेगा तो 31 मार्च को जब तो closing stock calculate करेगा तो तेरे closing stock में इन commodities की भी value consider की जाएगी इसलिए में जो है यह तीन है में आप किसी भी manufacturer की बात करोगे तो उसके closing stock में यह तीन चीज़े यूज होती रॉम अटल वर्क इंप्रोगर्स और फिनिश गूर्ड स्टोर्स जो छोटे मोटे product होते जो production process में काम आते हैं उनका भी अगर तरे पास stock ह है तो उसको भी inventory बोलेंगे और लास्ट में उसका packing material जो पढ़ा रहेगा वो भी inventory रहेगा फिलाल में सिर्फ एक term समझा रहा हूं what is inventory हम सिर्फ यह word पढ़ रहे हैं हम अभी तक valuation भी नहीं है हमने सिर्फ definition देखा है accounting standard to inventory का क्या definition देता है इसका मैंने background लिए हुआ है बढ़ information दिया मैंने आपको एक background दे दिया कि basically inventory क्या I hope सबको पहले chapter का background समझ में आ रहा है हमारा chapter deal करेगा valuation of inventory से right second point हम लोग more over focus किस पर करेंगे valuation पर rather than recording accounting हमारा यह chapter का motive नहीं chapter में हमें amount value करना सीखना है वो हमारा पहला motivation chapter के अंदर पढ़ने का done number three दूसरा हमने इसमें यह चीज़ समझा कि हम बात किसकी करेंगे कुछ discussion trader के point of view सरेंगे कुछ manufacturer के point of view सरेंगे but ultimately यह दोनों deal goods में करते हैं service sector का यहां पर discussion नहीं होगा फिर हमने देखा inventory broader डाम है जिसमे normal goods का भी stock आता है raw material का भी stock आता है any kind of stock which is which an organization either a trader or a manufacturer is having at the end of the year with him will be termed as an inventory right पका बढ़ू आगे आजाए फटक्स है चले तो definition देखते हैं आप क्या दिया हुआ है theory क्या कहता है inventory can be defined as assets held क्योंकि आपको इन्वेंटरी एक तरीके का current asset is word क्या दिया गया inventory is an asset held क्यों held करके उन्हें जो वो टर्म्स बोले वो ही है देखो इसके अंदर तीम पॉइंट रमेंस अच्छे से समझें for the sale of ordinary course of business for the sale of ordinary course of business बाले इसमें दोनों आ गया दोनों मतलब अगर trader के point of which से बात करूं तो SIT आ गया that is stock in trade आ गया और manufacturer के angle से बात करूं तो finished goods आ गया तो दोनों ये ए टर्म में उन्होंने consider कर लिया that is inventory मतलब कॉंसे goods है for the sale in an on inventory मतलब क्या बोला जाएगा the assets which are held for the sale in an ordinary course of business right to ordinary course of business normal course में जो तुमने बेचने के लिए रखा है वापस हम जाता हो यहां पर क्यों देखो बीटा accounting standard का एक एक शब्द important है जिस तरीके साब law पढ़ते थे थे ना law म किस तरीके साब language को बहुत अच्छे से interpret करने के एक आधर develop करते हो you have to keep the same approach when you are studying anything with reference to accounting standard AS का अगर content उठा के कभी भी पढ़ रहे हो तो आपको law के तरीके से ही उसको interpret करना है जैसे मेरे पास एक machinery थी वो पुरानी हो गई अब मेरे को शायद उसको replace करने के लिए दूसरी खरीदनी है तो मैंने यह machinery को बेचने के लिए निकाला तो मैंने लोगों को बोल दिया newspaper में आड दे दी ब्रोकर लोगों को बोल दिया भाई किसको रहेगा customer तो बता ना मुझे बेचना है रही सिमिलर्ली तो गुड्ज में वैसे करता है तो गुड्ज अकर तुझे बेचने है तो तो क्या करता है निउस्पेपर मार्केटिंग देगा दुकान के बाहर बढ़ा सा ब निउसस पेड दिफीलाई है वो इयुकेट में आजुटिंर के बोड़ लगाए वाय। मै index ढुट में जकूटने लगाने लाह दिया और में घर के वाय. आफिस के बारे दोनों held for sale है रिपीट मशीनरी में भी मेरा intention उसको बेचने काज डिराइव बन चुका है क्योंकि मेरा लग रहा है यह पूरानी हो चुक है गुट्स में भी मेरा intention बेचने का है दोनों जमाँ पे मेरा intention बेचने का है तो इन बोद दी example बोद दी आइटम्स हार held for sale इसलिए उन्होंने word held for sale नहीं बोला अच्छे से समझ बेटा clear cut बोला in the ordinary course of business यह बहुत इंपोर्टन्ट है held for sale है है और यूर्ड फॉर सेलन है ओर दीनरी कोर्स जाता था तक अमझे PG तूर जाता था बच्पन का डेफिनेशन था यूमर्ड नीज बिला जाता था अभ हुआ जो à टो पहर फ Tag So sour sour value आ जो सकाए ला अब च्यों का था अब ऊट चुक है अब अपन एडवांस Definition पढ़ेंगे एक्शुल अगर लेपिनिंशन पढ़ेंगे क्या था तो पहला वोट आ गया पहले देपिनिशन का पहले पाट में केश्चर वी का जाते है वहाँ पर बस अब उसको रेफरेंस केसे पढ़ेगा तू लाइन केसे पढ़ेगा inventory can be defined as an asset held in the process of production सम्झा मैं कैसे बढ़ना हूँ यहां पर और आया ना पहले पॉइंड के बाद और दिया ना और क्या आद क्या बूला in the process of production for such in the process of production in the process of production production के process में उसको तुन होल्ड करके रखा है और production करके क्या करेगा उसको production होने के बाद उसको सच सेल वैसा ही सेल करेगा जो उपर जिस गुट्स को रखा दा in the sense यह किसकी बात कर रहे हैं तो वर के इन्प्रोग्रेस सेमी फिनिश को कि बात किया रहा है तो second point बोलता है inventory can be defined as an asset held in the process of production for such sale और वापस और बोला है मतलब और तीसरा point क्या बोलता है for the consumption है क्या in the production of goods or service for sale for the consumption में क्या for the consumption in sale में क्या आगया आपका raw material तो तीसरा definition का third part किसे deal करता है raw material तो frankly speaking तो में चार चीज नहीं तरी stock in trade जो ट्रेडर के लिए एक ही stock होता है that is stock in trade manufacturer के लिए कई सारी चीज़ हो के stock होते है तो trader के एक stock in trade आ गया और manufacturer के लिए फिल उन्होंने क्या बोल दिया work in progress आ गया finished good आगे और नीचे raw material आगया यहां पर नहीं खत्म हो आगेगा आपाट बहुत ज्यादा important अच्छे से समझ for consumption in the production of goods and services for sale sentence कैसे read करेगा चाटीक से inventory can be defined as an asset held for consumption in the production of goods and services for sale तो क्या करेगा तो उसको consume करेगा consuming the production of goods आ रहा है समझ में including raw material के साथ और क्या include करेगा तो तो maintenance supplies and consumable other than machinery spare service equipment and standby equipment क्या बोला गया क्या include करेगा इसमें maintenance supplies तो जिका क्या आते हैं एक वड़ा आता है consumable को थोड़ा बहुत रिलेट कर सकता है यह stores के जैसा है और maintenance supplies को तो spares बोल सकता है तो spares and stores की बात करनें तेरे साथ समझ दो मिनटे गला consumable मतलब क्या वो चीज जो consume हो जाएगी अरीपी आपके पड़े हुए जिसे काफी जोगां पर आपका fuel होता है जिसे अब अगर हमारी company for example coal पर चलती है हमारी जो machinery है company के अंदर की सारी coal based machinery है तो हमने क्या किया एक साथ 500 टन कोल लाके रख दिया अब हमारे गोडाउन के अंदर कोल भी पड़े तो दो में विजुलाइस करना बिटा तो विजुलाइस कर एक manufacturer का situation अब मैं थोड़ा तो factory और एक होता है warehouse या गोडाउन पर यह समझ है manufacturer की factory होती है और गोडाउन होता है factory में क्या रहता है factory में समझ एक पारट है तेरा जहां पर तुने machinery रख्य हुई है our factory में एक पार्ट तोने assign कर दिया कि यह ईहां पर सारी मशियोरी रख्य रखी हुई है अब factory machinery के साथ एक एरिया पड़ा रहता है जहां पर तेरा raw material रख जाता है तरह आक्टरी में एक ऐसा एरिया रखता है जहां पर तेरा रखता जाता है फिर उसी के साथ साथ आख और एक एरिया रहेगा तेरे फैक्टरी के अंदर जहां पर तु सारे प्रोडक्ष्यन में लगने वाली चीजे रखता है जिसको हम कंजूमेब्ल्स कहेंगे मतलब अगर मेरी फैक्टरी मशीनरी पे चलती और मशीनरी चलता है तो में भी यहां पर मैंने कोल रखा रहेगा अलग से लेकर क्या मैं आपको बुला कोई केमिकल लेकर रखा रहेगा जो मेरे प्रोडक्शन प्रोसेस में मुझे काम आता है अबुआती पिछ के साथ कंसुमेबल्स लग जाते हैं जो जाती जो झाती बड्योमेट में दिखिंगेगा नहीं दीखेगा इसकर फ्यूलिट मोना कगल पढ़ा हुआ तेरे पास बहुत सिरू यह सारी चीजुन काएं रहती है सारी चीजह कहां रहती है थी फैक्टरी के थे पर फैक्टरी में एक एरिया रहे चहांपर क्या पढ़ा रहता रहे गा तेरह working massively तरफ के बिढ़ा एक एरिया रेगा जहां पर क्या पड़ा रहीर गश्वर के अरुरी के अंदरर मेशिमेरी में सो आपत्ठי प्रोडक्शन गोगी आपका स्टेप ऊप स्टेप बांसेटे स्टेप ओप फञें कुल वह फीần करते हैं स्टेप 2 में 2 स्पेर पार्ट एसेंबल होते रहेंगे फिर स्टेप 3 में और 2-4 स्पेर पार्ट उसमें एसेंबल होते रहेंगे फिर उसका टेस्टिंग होता रहेगा फिर उसका बॉक्सिंग होता रहेगा इस तरीके से अलगरक स्टेप में तरह प्रोडक्शन होता है और फा 31st March को आएगा और 31st March को तू चेक करने जाएगा क्या तेरे पास inventory stock किसका है तो तेरे को stock raw material का भी मिलेगा sorry तो को stock raw material का भी मिलेगा तो को stock consumables का भी मिलेगा तो को stock working progress का भी मिलेगा ये भी सारी चीज़ें तेरी पड़ीवे रहेंगे अब जब एक बार तेरा goods किसमें convert हो गए finished good में तब वो factory से shift हो जाते हैं कि इदर गोडाउन या वेहराउस में यहां पर क्या रहते है यूजुली कोई भी organization finished good अपने factory में नहीं रखता factory अलग होती है वेहराउस अलग रहती है कि मैंने several times का हुआ है यह description किया हुआ है factory दूर दराज के एरिया में होती है MIDC एरिया हो गया सेज हो गया special economic zones यो यूज हो गया export oriented units FTZ हो गया free trade zone जैसे अलग-अलग कर तरीके से government ने एरियास बनाया हुए है जहां पर आपकी factory setup गरते हो आपके factory वहाँ पर setup होती है बड़ finished goods वहाँ पर store नहीं किया जाते है खतम होगा finished goods को कभी factory में नहीं रखा जाता है एक अलग से गुड़ाउन बनाया जाता है नौर्मली यह फैक्ट जो गुड़ाउन होता है यह किसी मार्केट या फिर सिटी के नजदीक रहता है क्या आपका जो वहराउस रहता है गुड़ाउन जो रहता हो थर्डी फर्स्ट मार्च को जब तू closing stock निकालेगा तो एक manufacturer के पास raw material का closing stock रहेगा work in progress का रहेगा finished good का रहेगा consumables का रहेगा और और एक word वहाँ पे use किया गया उन लोगोंने maintenance supplies अब तो काफी बार कुछ maintenance supplies रगते हैं मतलब goods को maintain करने के लिए कुछ supply करना पड़ता है इसे चोड़ा से एक्जामपल देता हूं वही तू गुट्स रख रहा है तेरा में भी तेरा गुट्स कोई food product की बात कर लो केड़वरी company जो है जो डेरी मिल्क बनाती है उसने क्या किया डेरी मिल्क जब बनाती होगी तो डेरी मिल्क को बनने के लिए शाए 3-4 दिन लगते रहेंगे प्रोड चॉकलेट लेते रहेंगे उसको कुछ melt करते रहेंगे उसको कुछ boil वगरा करके process करते रहेंगे फिर उसमें कुछ और चीज़े एड करेंगे जैसे fruit and nut हो गया तो उसमें कुछ राइफ्रूट्स आड़ होंगे सिल्क के अंदर शाय चॉकलेट को और जाधा टाइम उसको रखा जाएगा कुछ तो process होता रहेंगा आप परसीव कर सकते अपने माइंड के अंदर की कुछ तो ऐसा process होता रहेंगा फिर वह process हो कि फिर उसको कहीं पर थंडा करने के लिए रखा जाएगा उसके यह होंगे आ वी कॉल इट साचे रहते हैं साचे अगर घर पर आपने कभी आइस क्रीम बनाई रहेंगी या चोकलेट बनाए रहेंगे घर तो उसके साचे रहते है राइट उसके बहुत अच्छा नाम दिया जाता है that is basically your molds हो तो उसको molds कहा जाता है technical word में M.O.U.L.D.S. molds तो जो molds होते है तो molds तेर एक तरीके का maintenance अप्लाई तेर प्रोडक्शन प्रोसेस को maintain करने के लिए बीच में कुछ तो लगता है अब वो molds की life जादा नहीं रहती शायद वो एक दो बार यूज हो के तीसर बार फेक देने पड़ेंगे कुछ molds ऐसे होते हैं जो शायद 2-3 दिन की life रहती है बाद उनको फेक देना पड़ता है तो शायद आपके molds की life बहुत कवड़े हां अगर वो molds बहुत लंबे समय तक यूज होने वाले रहेंगे देन बिकम फिक्स असट फिरो फिक्स असट होगा है प्रो मोल्ट जो लिमिटेड पीरेड के लिए या फिर फॉर एक्साम तुम चॉकलेट को उठाके किसी टिशू पेपर पर रखते रहोगे थोड़ टाइम के लिए यह कोई अलग तरीकी का paper रहता होगा जिस paper में तुम उसको दो-तीन घंटा रखते रहोगे सोक करने के लिए जैसे oil products के लिए होता है समझ तो chips बनाता है बाला जी वेफस तो बाला जी इशू पेपर भी रखना पड़ता रहेगा आपको लेगा production process में raw material छोड़कर machinery आपको क्या समझ में आता है machine machinery fix a set है उसमें raw material डाला और तो machinery में उससे गुड़ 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 हिलके सीधा finish गुड़ थोड़ी बहर आता है और बहुत सारा process होता है ना बीच में बहुत maintenance supplies आगया उसका production process में maintain करने के लिए बिच में कुछ डालना पड़ता है तो यह सारी चीज है को आप लोग क्या बोलतों यह आपकी तरीकी की inventory इसलो थर्ड पॉइंट में cover किया गया है थर्ड पॉइंट कॉमन वर्ड बोलता है held for क्या consumption यह consume हो रहा है production प्रोसेस के लिए raw material में आगे शौ उन्होंने एक बाट clear cut बोला है यह जो हम supplies बोल गया है जो चीजें मोल्स अगयरा यह सब जो बोल दिया छोड़े spares बोल दिया छोटे मोटे parts हो गया यह पार्ट में हम कहीं पर भी इसमें किसको include नहीं करेंगे machinery के spare parts को नहीं करेंगा कोई भी अगर आपके आपके बास fix asset machinery उसका spare part हो गया क्या बुला उन्होंने other than inventory में यह नहीं आएगा क्या inventory में नहीं आएगा machinery space servicing equipment machinery के servicing equipment होते रहेंगे जिसे आपके अलग-अलग screwdriver हो गया पाने हो गया यह सारे machinery को अगर संबलने के लिए काम आ रहे हैं यह stand by equipment इसको मैं 2 मिंट बात समझाता पर मैं क्या कह रहा हूंगी जो screwdriver हो गया या अलग से कुछ machine clean करने का machine जैसे vacuum cleaner आपने रखा हुआ है जो आपके सादा घर वाला vacuum cleaner नहीं बड़ा vacuum cleaner रखा है जो दो दिन बाद आप पुरे machinery को उस vacuum cleaner से clean करते रहो गये तो वह सारी चीज़ेंगे जो machinery को servicing के काम आती है machinery के spare parts के हिसाब से काम आती है they are not covered under the inventory they are covered under the fixed asset उसको fix asset treat किया जाएगा यहाँ पर एक word use किया गया बेटा standby equipment standby equipment मतलब कौन से equipment वह equipment जो तो standby mode पे रख रहा है क्या होता है standby equipment मतलब बहुत सारी companies काफी बार क्या करती है है दो-दो machines रखती है manufacturing दो-दो setup बना के रखती है जैसे for example उस company के पास एक machinery मुलब समझेंगे प्लांट में 10-15 machinery का पूरा group है right plant is a group of machinery तो अगर group of machinery मिला के एक plant बन रहा है 10-15 machinery का एक plant है उसमें सब्सक्राइब को लगता है कि 4-5 machinery जो है की machinery इंपोर्टन मशिनरी है या जिनको बार-बार replacement की जरुवत पड़ती है कुछ रहता है या फिर मेन अगर वो नहीं रही तो production ही नहीं शुड़ होगा तो similarly वैसे ही पाच machinery और एक खरीद के रख दी जाती है अगर टेट ताइम दो-दो machinery है आपकी राइट स्टेंड बाइशी सिंपल आपके सेकंड मशिनरी पड़ी हुई है मतला अगर पहली मशिनरी इनकेस खराब हो गई तो आप सेकंड उसके जाब पर यूज़ कर लोगे इस सम्धिंग जैसे बोड एक्जाम में आप दो-दो प काम आ जाएगा दें दूसरा कैल्कुलेटर जा स्टैंड बाइट कैल्कुलेटर स्टैंड बाइट मतलब सपोर्टिंग में अपने एक चीज रखी हुई है अगर पहला इनकेस खराब हो गया तो सेकंड वाला हम उसको यूज़ करेंगे आ रहा है समझ में तो ऐसी को स्टैं आप एक्जांपल्स दिये गए काफी इसमें से मैं डिसकस कर चुका हूं कुछ डाउट रहेगा तो आप मुझे इंडिविज्यूली पूछ सेन ले ना उस चीज़ कर ला है बढ़ू थोड़ा एडिया बैट रहा है तो अब हम कुछ नहीं बटन एनफ्रॉचुनेटली उसको वैल्यू कैसे करेंगे अब वैल्यू करने से पहले यह समोजोनी कि वैल्यू किसको करना है तो वैल्यू को करना पड़ेगा तो वैल्यू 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 करना को समझना आगे का में बढू में आ गया आपका सोचने का प्रिजम शायद वाइडर हो रहा है किस आफ्टर इस डिस्कुशन्स राइट देखो वही बुला है तेर कैंड डिफरेंट टाइपस आफ इन्वेंटरी बेस्ट आन नेचर आफ बिजनस आफ एंटरपाइस आपके प किस्टीवेटल डिटरमाइन देट्व एंट वहाइड दाफ़ एंट अवरी यह डन बढू आगे टीविन्ट्री इस आफ ओ ट्रेडिंग कंसर्ण कंसिस्टों प्राइमरी ली क्या प्राइमरी ली औफ प्रोडक्स परचेस फॉर क्या रीसेल इन धेर एक्सिस्टिंग अब में also have an inventory of supplies इसके बाद भी supplies हो सकती है such as क्या wrapping paper रहेगा cartoons रहेंगे cartoons मतलब ए cartoon तेरी बात नहीं कर रहा कार्टून मतलब यह वो boxes होते बड़े से जिसमें आप packing करते हो right small packing दोती उपर जाते इसको primary और secondary packing बोलते है यह से मोबाइल फोन का प्राइमरी पैकिंग पर ऐसे पचास मोबाइल फोन का बड़ा बॉक्स बनेगा उसको क्या बुला जाता है secondary packing secondary packing में cartoons होते बड़े बड़े boxes फिर stationary रहेगा तेरे पास होई चिगट पट्री टेप रहेगी लगाने के लिए stapler pins रहेंगे जो भी आप glue रहेगा stick करने के लिए whatever you are using it inventory of a manufacturing concern अब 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 अपन manufacturing concern की बात करें तो consists of several types of inventories क्या क्या हैगा manufacturing में raw material आएगा which will become the part of the goods जो मैं आपको cheek cheek कर कह रहा था goods to be produced उसका part बनेगा work in progress रहेगा जिसको हम partially completed products in the factory बोलेंगा और finished good रहेगा यह तीन तो रहेंगे but in manufacturing concern inventory will also also include maintenance supplies consumables loose tools छोटे मोटे tools छोटे मोटे tools मतब जैसे अगर and spare parts मैंने आपको बोला वो spare parts में आगया loose tools में छोटे-छोटे loose tools आ गया हाँ आपके जानकरी के लिए बता दू loose tools जो होता है यहाँ पर यह chapter कहता है कि loose tools तुमने क्या दिखाना inventory का part trade करना बिटा वाबर समझे loose tools दो तरीके के हो सकते हैं एक loose tools जो machinery के लिए काम आए that will become the fixed asset इसला आज तक आपने अगर बच्मन में देखा रहेगा तो आपने balance sheet में loose tools को assets में दिखाया है और उसको depreciation भी लिया है तो आपको आज तक जो loose tools दिए जाते तो fixed assets वाले loose tools दिए जाते थे जिसे छोटे मोटे में आपको बताया था spare pan वगरा जिसे आपका अगर बड़ा shop है आपको था shop का बहुत बहुत बड़ा shutter रहता है काफी बाद तो shutter को बंद करने के लिए बड़े से यूज करते रहेंगे चोटा मोटा को रॉड वगरा उसको stir करने के लिए यूज करते रहेंगे पर उनकी लाइफ जादा नहीं होती रहेंगे उनको थोड़े टाइम में replace करना पड़ता रहेगा तो तो यूज करने रहेगा और नॉर्मली वह pan हो गया या वो stirrer हो गया ऐसी चीज है आप बहुत बल्क कॉंटिटी में खरीद के रखते हैं क्योंकि जो चीज बार बार रोटेशन में घुमने वाली उसको आप ज्यादा कॉंटिटी में घर जिसे आपको छोड़ा से एक्जामपल देता हो अगर आपके पास ऑफिस में बहुत सारे ऐसे एक्विपमें में जुब़त में परड़क्ट है तो तो तू आपिस में तरे पास जबहुत साही मचीनरी यह जो सेल पे चलती है तो तो उसको फिक्स एक टो लिब करता हो चल रह दो हो पनाने का घ्र्शह सें और घ्र जोय मीद्टी मृत्ट्वरटि करने में काम आने वाला है तो तàटसân फिर वह अगहां वो गर लॉंग टम यूज होने वाला रहेगा तो फिनिस्ट गूड बनेगा शॉट टम वाला रहेगा जिसको थोड़े थोड़े टाइम में आप रिप्लेस कर दोगे यूज करोगे थोड़े बाद फिक दोगे वापस नहीं ले लोगे इसको फिर आप लोग क्या ट्रीड करोगे विल ट्रीट ट्रीट इस और इन वें ट्री यहां पर उन्होंने बुला कि along with that यह बाकी की छोटी-छोटी भी चीज है रहेंगी जो आपका इन्वेंटरी का बाट बनेगा ड़न होईवर इन्वेंटरी दो नोट इंक्लूड वही जो आपने पहले बात किया, spare part servicing equipment and standby equipment which can be used only in the connection of an item of fixed asset and whose use is expected to be irregular, such machinery spares are generally accounted for as a fixed assets, similarly in an enterprise engaged in a construction of a business, project under construction are also considered as an inventory, obviously this part मे मेंने discussion नहीं किया, यह zoom करके का आपको यह पाटिया, पता होगा कि what do you mean by the word goods, I hope यहाँ पर बैठा बच्चा बच्चा जानता है goods क्या होते है, right, मैं आगे बाग यह पता होगा, अगर नहीं पता होगा, sorry I am repeating a point, goods is a thing in which a business deals, आप जिसमें deal करते हो goods है, I hope आपको difference पता होगा, goods and fixed assets के बीच का फर्क शायद पता होगा, fixed assets वो ची क्यों कि आप उसे क्या करने वाले हो, use करने वाले हो, इधर तक मेरे साथ है दो, I hope सबको बता होगा, कि person to person, organization to organization, goods and fixed assets बदलते हैं, अगर मेरा, for example, mobile shop है, तो mobile मेरे लिए goods है, पर तेरा अगर, for example, computer shop है, जावे तो mobile नहीं बैचता, तेरे लिए जो office में तुने mobile रखा रहेगा, वो तेरा asset है, मेरा mobile shop है, मेरे लिए computer fixed assets है, पर तेरे पास जो computer पढ़ा हो, तेरे लिए goods है, तो जो इंसान, जो चीज में deal करता है, उसके लिए, वो goods बन जाता है, वो प पका वाला, एकदम clear है, अब इसमें एक मज़ेदार point समझते है, mobile shop वालों के लिए, mobile goods है, computer shop वालों के लिए, computer goods है, isn't it so, पका वैसे ही, automobile stores वालों के लिए, जो Honda के showrooms हो गए, या four wheeler की गाड़ियों के showrooms हो गए, इनके लिए गाड़ियां सब क्या बन गई, goods बन गई, पर बन गई, तो मज़ेदार बात यह है, कि वो goods जब मेरे पास बच जाएंगे, पड़े रहेंगे, तो मेरा stock हो, मेरा current asset, क्यों मेरा stock और current asset है, क्यों मैं अभी तक बेचा नहीं है, मेरे पास अभी तक पढ़ा है, जिस दिन में बेच के तेरको दे दूंगा, वो goods, तेरा वो fixed asset बन जाएगा, तू उसके ओपर सालो साल depreciation calculate कर, तू तेरा asset दिखा कि उसके ओपर depreciation कब calculate करेगा, once I sell you those goods, but unless and until I am not selling those goods to you, they become the part of my stock and they will be treated as in current asset for me, they won't be treated as a fixed assets of mine, because I am not at all going to use it, I am just going to deal in it, तो मेरे लिए जो current asset है, जब वो तेरे को transfer होगा, तेरे को जाकर वो fixed asset बनी आएगा बस, right, तो last month उनने बस वो एक additional point डाला है, कि जो builder लोग हो गए, उस builder के लिए, वो land, building, flat, shop, office, यह सब क्या है, goods है, और अगर तू builder का 31st March का stock निकलने जाएगा, builder का 31st March का stock निकलने यह shop, flat office, और वो ही अगर office मैं खरीद लेता हूँ, तो मेरे लिए वो building का part बन गया, वो मेरा asset बन गया, fixed asset बन गया, बट builder के लिए, यह सारे shop, office, flat, land, यह सब क्या बन गए, goods बन गए, और जो उसके बस unsold पड़े रहेंगे, जो इसका सब अवे लेबल रहेंगे, that will become the part of its closing stock, आप समच तो एक builder की बैले, balance sheet छोड़ दे, एक builder के trading account के credit side में, कितना huge amount of closing stock देखता हुगा, तो एक builder के trading account के credit side में, huge amount of closing stock देखता रहेंगा, isn't it so, जितने भी यह flat shop, offices, यह सब उसके क्या बन जाएंगे, closing stock, simple, बढ़ू हांके, हाँ पड़ी आपर एक general masala बूरी में आप को देदू, तो जो इन्होंने इदर बोला हुआ है, पका, preparer, यह आ गया, considered as an inventory, बट मैं आपके general knowledge के लिए बता दूँ, एक general knowledge के लिए बता दूँ, builder का closing stock is covered in accounting standard 7, that is construction contents, builder logo का closing stock का कैसे calculation करना, वो AS7 में covered है, हम यहापे builder logo के closing stock का calculation नहीं करेंगे, क्योंकि हम यहापर AS2 के reference में manufacturer and trader के normal goods वाले point of view से बात करेंगे, हम यहापर land, flat, office, shop, जो builder logo का building का construction होता है, उसके regarding यह chapter में discussion नहीं है, आप future में accounting standard 7 जब पढ़ोगे, तब detail में यह चीज़ वहाँ पे cover होगे, बढ़ू मैं आगे, पक्का, अब आगे का point वो यह, at the every, at the year and every business entity needs to ascertain, ascertain मत्त भी value करना, जो में word use कर रहा था, ascertain the closing balance of inventory, which comprises of, क्या रहे, inventory of raw material, work in progress, finished good and other consumable items, value of closing inventory is put, जो value तून ली, यह record करतो, कहा record करेगा, वस put at a credit side of a trading account and asset side of a balance sheet, so before preparation of final accounts, the accountant should know the value of inventory of the business, however we shall restrict our discussion on inventory valuation of manufacturing, concern, मिला क्या रहे, पर inventory valuation of manufacturing concern and goods of a trading concern, done, मारे discussion यहीं तक restricted रहेगा, पक्का, शौ, अब मैं आपके जानकरी के लिए, यहाँ पर एक चीज़ बता दू, हम इस chapter में कौन सा valuation पढ़ेंगे, वापस आजाए, समझ जाए, हम इस chapter में, जब valuation पढ़ने की बाहर ही आएगी, हम इस chapter म पहले उसके points बता दू, तो आपके mind में पहले clarity आजाए, इस chapter में हम लोग सिर्फ, manufacturer का raw material का valuation सीखेंगे, और trader का, trader का stock in trade का valuation पढ़ने वाल है, हमारे syllabus में, inventory का definition तो दिया है, बट जो valuation कराना सिखाएंगे, इस chapter में, अगर तो manufacturer है, तो तेरा work in progress कैसे value होगा, यह बहुत interesting ही आपके, जो मैंने आपको कहा था कि costing subjects, यह इंटर में मिलेगा, उसमें ही detail में है, finish good कैसे करना, यह भी तुमको costing में आगे मिलेगा, valuation, space, packing material, यह सब नहीं इतना important, relevant नहीं है, आपको फिलाल के लिए foundation level पे सिर्फ raw material का, और stock in trade का, मैं बार बार नहीं बोलूँगा, तुझे समझ जाना चीज़, जब मैं raw material की बात कर रहा हूं, तो मैं manufacturer की बात कर रहा हूं, और जब मैं stock in trade की बात कर रहा हूं, तो मैं trader की बात कर रहा हूं, तो इस syllabus में तुझे सिर्फ दो ही valuation सीखने है, valuation of raw material and valuation of stock in trade, हमारा syllabus सिर्फ इतने ही area से restricted है, है, हो सब को background समझाए, introduction समझा अगरी, everyone with me, अभी यहां पर एक चीज़ में बता दू, बहुत बच्चों के मन में doubt है, sir इसको fix asset बोलेंगे या inventory बोलेंगे कैसे समझने का, इसका कोई thumb rule नहीं है, यह organization to organization vary करता है, तिरको definition दे दिया गया है, तुझे उस situation में definition apply करना है, कि whether इसको तो long term के लिए use करने वा बन सकती है, that's where your presence of mind and your application of knowledge is required in real life, आए समझ में, आज के लिए हम इस lecture में यही पर रुखेंगे, आगे के lecture में हम लोग इसका आगे का introduction continue करेंगे, तब तक के लिए, have a nice time, take care of yourself, be good with others, God is great, bye-bye. आगे, आगे, आगे.